बीजेपी ने पूछा, क्या अटल के सिखाए रास्ते पर राहुल चले? कहा, ईमानदारी के सामने घुटने टेके पीटीआई। नई दिल्ली कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की समाधि पर सोमवार को श्रद्धांजलि अर्पित की। गांधी परिवार का कोई सदस्य या कांग्रेस का कोई टॉप नेता पहली बार वाजपेयी की समाधि पर पहुँचा है। बीजेपी ने राहुल गांधी पर नाटक करने का आरोप लगाया। पार्टी प्रवक्ता गौरव भाटिया ने ट्वीट कर कहा, अटल जी ईमानदारी, राष्ट्र के प्रति समर्पण और शांति के दूत हैं। सदैव अटल पर राहुल गांधी का जाना ईमानदारी के आगे घुटने टेकना है। सवाल यह है कि क्या वह उनके सिखाए रास्ते पर चले हैं। भारत को बदनाम करने से लेकर टुकड़े टुकड़े गैंग का समर्थन करने तक राहुल गांधी केवल नफरत फैलाते हैं। एक तरफ राहुल गांधी सदैव अटल जाकर वाजपेयी को श्रद्धांजलि देते हैं और दूसरी तरफ उनकी पार्टी के नेता अपशब्दों का इस्तेमाल करते हैं। बीजेपी ने कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के ऑफिस से जुड़े नेता गौरव पंधी के ट्वीट का मसला उठाया। पंधी ने अपने ट्वीट में आरोप लगाया था कि वाजपेयी ने अंग्रेजों का पक्ष लिया था। बाद में उन्होंने ये ट्वीट हटा लिया था। इस पर बीजेपी नेता शहजाद पूनावाला ने मांग की कि कांग्रेस को पंधी के बयान के लिए माफी मांगनी चाहिए, वरना कोई भी यह मानने के लिए मजबूर होगा कि कांग्रेस नेता गौरव पंधी के शब्द राहुल गांधी के विचार हैं। कांग्रेस प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत ने कहा कि किसी के ट्वीट को बेवजह तूल दिया जा रहा है। उन्होंने कहा, मझे लगता है कि जब राहुल गांधी किसी चीज के लिए खड़े होते हैं तो ये पार्टी का रुख होता है। धन आया आसन से नहीं होती, मन से होती है। साम्पदा भी रोती है। अटल की समाधि पर राहुल, भारत जोड़ो यात्रा के लिए अखिलेश, मायावती को न्योता। कांग्रेस ने UP में भारत जोड़ो यात्रा में शामिल होने के लिए अखिलेश यादव, BSP सुप्रीमो मायावती और RLD अध्यक्ष जयंत चौधरी समेत गैर बीजेपी दलों के कई नेताओं को आमंत्रित किया है। पूर्व डिप्टी CM दिनेश शर्मा को लखनऊ यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर के रूप में आमंत्रित किया गया है। यात्रा तीन जनवरी को गाजियाबाद में लोनी के रास्ते UP में प्रवेश करेगी। पीटीआई, केंद्र ने खुफिया अधिकारी लगा रखे हैं। कांग्रेस ने सोमवार को आरोप लगाया कि केंद्र सरकार भारत जोड़ो यात्रा को बदनाम करने के लिए खुफिया अधिकारियों का इस्तेमाल कर रही है।